भोजन को स्वादिष्ट बनाने में अन्य खट्टे पदार्थों के साथ इमली का एक मुख्य स्थान है। यह फल देश के सभी भागों में बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। इमली के वृक्ष बहुत बड़े बड़े होते हैं। इसके पत्ते बहुत छोटे छोटे तथा खट्टे मीठे होते हैं। इमली के फल जिन्हें कटारे भी कहा जाता है, काफ़ी खट्टी होती हैं। पक जाने पर इनका स्वाद खट्टा मीठा हो जाता है। इमली की तासीर ठंडी होती है। यह पित्त शामक होती है। यह भोजन को पचाने में हमारी काफ़ी सहायता करती है। इसके गुद्दे तथा बीजों का उपयोग कई प्रकार की औषधियों के रूप में किया जाता है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे इमली के हमारे लिए कितने फ़ायदे हैं। प्यास की तेज़ी। यदि आपको प्यास बार बार लग रही है और आप काफ़ी परेशान हैं तो इसके लिए आप इमली का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो से तीन घंटे इमली को भिगोकर निथार लेना है और इसे छान ले। फिर इस मिश्रण को शक्कर या मिश्री के साथ मिलाकर गर्म पानी के साथ लें। इससे आपकी प्यास लगनी कम हो जाएगी। अगर आपको कब्ज संबंधी समस्या है तो इसके लिए आप इमली का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको इमली के पानी को उबाल लेना है और मसल कर छान ले। एक किलो शक्कर मिलाकर इस चाशनी बना ले। प्रतिदिन दो से पाँच तोला इसका सेवन करने से आपकी कब्ज की समस्या काफ़ी दूर हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपको पित्त संबंधी समस्या है तो इमली का शरबत पिए, इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। वामन, यदि एक यदि बार बार उल्टी हो रही है तो इमली का शरबत पीजिए, यह आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो एक तोला चूर्ण एक कप पानी के साथ दिन में एक बार लें। यदि लाभ न हो तो दिन में दो से तीन बार लें। इसे देखेंगे आपके वामन की समस्या समाप्त हो गई है। इन सभी फायदों के साथ इमली के कुछ नुकसान भी होते हैं, तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि कच्ची इमली खाने से जबड़े का दर्द, सिर दर्द व खट्टे दांत हो जाते हैं। इसका सेवन दूध के साथ नहीं करना चाहिए। ज्वर, कफ, वात तथा मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को इसका सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। यह इनके लिए काफ़ी हानिकारक हो सकता है। तो ये थी दोस्तों इमली से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई। अगर पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय हिंद दोस्तों।